आमतौर से जनता के अचेत हिस्से भीड़ और भेड़ के मानस से काम लेते हैं। वे झुंड में अपनी सुरक्षा ढूंढते हैं और धीरे धीरे ये सोचने के आदी हो जाते हैं कि दूसरे जो सोच रहे हैं वह सही ही होगा। उस पर किसी प्रश्न चिन्ह या संदेह की ज़रूरत नहीं है। शासक वर्ग जिसके हाथ में प्रचार के सारे साधन होते हैं, वह इस भेड़ चाल को आसानी से नियंत्रित कर लेता है और अपने प्रतिनिधियों को राजनीति, कला, शिक्षा और संस्कृति सहित तमाम क्षेत्रों में जनमानस पर थोप देता है और उनका जमकर इस्तेमाल करता है। जनता इसे सहज और सहज स्वीकार भी कर लेती है। अंबेडकर शासक वर्ग का ऐसा ही प्रतिनिधि है जिसे जाति के नाम पर दलित उत्पीड़ित गरीब मेहनतकश जनता पर जबरन थोपा गया है। अपने जीवन भर अंबेडकर ने गायकवाड़ सामंतों, ब्रिटिश पूंजीपतियों और फिर भारत के पूंजीपतियों की पालकी ढोई थी। अंबेडकर हमारे स्वतंत्रता आंदोलन का घोर विरोधी रहा और ब्रिटिश शासन का परम भक्त। सैतालीस के पावर ट्रांसफ़र के समय पहले उसने दलित होमलैंड को धमकी बनाकर गांधी को ब्लैकमेल किया और फिर पूना पैक्ट के ज़रिए अपने लिए संविधान सभा की ड्राफ्टिंग कमेटी में अध्यक्ष पद और नेहरू कैबिनेट में मंत्री पद की सौदेबाजी कर ली। ब्रिटिश काल में दिल्ली में उसके शानदार बंगले का आधा खर्च ब्रिटिश सरकार और आधा गायकवाड़ सामंत उठाया करते थे। अंबेडकर तीनों गोलमेज कॉन्फ्रेंस में ब्रिटिश सरकार का नामित प्रतिनिधि रहा और उसने दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस से पहले भगत सिंह की फांसी की सज़ा माफ़ करने के लिए ब्रिटिश सरकार से अपील तक करने से इनकार कर दिया। भारत के एलिट शासकों ने अंबेडकर की सेवाओं का इस्तेमाल संविधान ड्राफ्ट करने के लिए नहीं, बल्कि दलितों, उत्पीड़ितों, गरीबों को धोखा देकर नेहरू सरकार के पीछे बांधने के लिए किया है।